सिंपल और tasty recipes के लिए बने रहें मेरे चैनल Aflatoon Zaika पर। सिर्फ जायका नहीं, जज्बात भी।
Welcome friends, आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ Mutton Chaap बनाने की रेसिपी। चाप बहुत तरीके से बनता है, मगर आज जो मैं रेसिपी शेयर कर रही हूँ बहुत ही सिंपलेस्ट और आसान तरीका है और टेस्ट बहुत ही ज़बरदस्त होता है। तो चलिए बिस्मिल्लाह करते हैं। मटन मैंने हाफ़ के जी लिया है, ये चाप के पीसेस हैं। बुचर को बोलने से इस तरह से ये रिब्स के पीसेस काट के देता है। और दो प्याज को मैंने स्लाइसेस में कट कर लिया है। प्रेशर कुकर में दो टेबलस्पून ऑयल लेंगे हम और उसमें स्लाइसेस में कट किए हुए प्याज को फ्राई करना है। अच्छा से गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करना है हमें इसे। और दो प्याज को मैंने इस तरह से पहले ही ब्राउन करके हाथों से क्रश करके रखा है, उसे हम बाद में यूज़ करेंगे। प्याज को अच्छे से चलाते हुए हमें लाइट ब्राउन करना है। अब हम इसमें कुछ साबुत गरम मसाले ऐड करेंगे। तो दो तेज़पत्ता मैंने लिया है, दो बड़ी इलायची, चार छोटी इलायची, आठ से दस लौंग है, दो छोटा टुकड़ा दालचीनी का, थोड़ी सी जावित्री हम लेंगे। जावित्री से टेस्ट बहुत अलग सा आता है, इसे ज़रूर ऐड करें। शिया ज़ीरा एक टीस्पून और काली मिर्च साबुत एक टीस्पून। सारे मसालों को हम फ्राई किए हुए गोल्डन प्याज में ऐड कर देंगे। थोड़ा चला लेंगे, जब अच्छी सी खुशबू आने लगे तब फिर हम इसमें मटन के पीसेस को ऐड कर देंगे। सबको अच्छे से हम मिक्स करेंगे। ये हड्डी वाले पीसेस होते हैं इसलिए चलाने में थोड़ा मुश्किल होती है। मटन का पानी खुश्क हो जाए तब तक हम इसे फ्राई करेंगे। अब हम इसमें बाकी मसाले ऐड करेंगे। तो उसके लिए एक टीस्पून मैंने भर के लहसुन का पेस्ट लिया है और एक टीस्पून भर के अदरक का पेस्ट। अदरक लहसुन के साथ भी इसे हम अच्छे से भून लेंगे जब तक रॉ स्मेल ना चला जाए इसका। ऑयल सेपरेट होने लगा है। अब हम सूखे मसाले ऐड करेंगे इसमें। तो नमक मैंने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कर लिया है। हाफ टी स्पून इसमें हम ऐड कर लेंगे हल्दी का पाउडर। डेढ़ टीस्पून हम ले लेंगे रेड चिली पाउडर और डेढ़ टीस्पून धनिया पाउडर। थोड़ा सा पानी डालकर मसालों के साथ इसे चलाएंगे हम, ताकि मसाले हमारे जले नहीं। सारे मसालों के साथ अब अच्छे से भूनना है हमें इसे। बीच बीच में हम थोड़ा पानी डाल लेंगे।
अब हम इसमें एक कप दही ऐड करेंगे। दही को अच्छे से मैंने रूम टेम्परेचर पर फेंट कर लिया है ताकि दही फटे नहीं। और जब दही ऐड करें तो आप या तो फ्लेम ऑफ कर दें या फिर थोड़ा स्लो कर दें। अब दही के साथ हम इसे अच्छे से भून लेंगे चलाते हुए, जब तक ऑयल सेपरेट ना हो जाए तब तक हमें भून लेना है। अब हम हाफ ग्लास के अप्रॉक्स पानी डाल देंगे इसमें, फिर अच्छे से मिक्स कर लेंगे और फिर कुकर का लिड लगा देंगे हम। और हाई फ्लेम पर हम इसे एक विसल आने तक पका लेंगे और फिर 10 मिनट तक लो फ्लेम पर कुक कर लेंगे। या फिर आप अपने मटन जिस हिसाब से उस अकॉर्डिंग देख लें, जब तक मटन टेंडर ना हो जाए तब तक हमें इसे कुक करना है। 10 मिनट के बाद कुकर खोल कर आप एक बार चेक कर लें, अगर ना हुआ तो फिर गला लें। 10 मिनट हो गए हैं, मटन मैंने चेक किया, गल गए हैं बिल्कुल अच्छे तरीके से। अब जो प्याज मैंने पहले ब्राउन करके रखा था उसमें हाफ़ टी स्पून गरम मसाला ऐड करेंगे, गरम मसाले का पाउडर, और उसे इसमें ऐड कर देंगे और मटन के साथ अच्छे से हम इसे भून लेंगे। थोड़ा पानी दिख रहा है तो मैं इसे अच्छे से भून रही हूँ। हाफ़ टी स्पून हम केवड़ा वाटर ऐड करेंगे, ऑप्शनल है, अगर आपको पसंद नहीं है इसका स्मेल तो आप ना ऐड करें।
बट इससे एक अच्छा सा मुगलई और रिच फ्लेवर आता है।
चाप हमारा अच्छे से भुन गया है और रेडी है। कलर वगैरह सब बहुत ही अच्छा आया है, बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है माशाल्लाह। और टेस्ट तो इसका इतना ज़बरदस्त होता है कि आप इसे एक बार इस तरीके से ज़रूर ट्राई करें। Mutton Chaap को आप रुमाली रोटी, नॉर्मल रोटी, नान या फिर पराठों के साथ सर्व करें, बहुत ही डिलीशियस होती है। सर्व करने के बाद अब इसे हरी धनिया, हरी मिर्च और लेमन से गार्निश कर दें। होप आपको रेसिपी पसंद आई होगी। आप इसे ज़रूर ज़रूर ट्राई करें और कमेंट करके मुझे बताएं कि कैसी बनी है। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को हिट कर दें ताकि मेरी नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिले। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह। Thanks for watching.